हेलो दोस्तो मैं अमित आप सब का स्वागत करता हूँ शो में जिसका नाम है अमित की रेमेडिस आप सब कैसे हैं दोस्तो लॉगडाउन के इस पीरियड में उमिद करता हूँ कि आप सब स्वस्थ हैं अच्छे हैं अच्छे से अपने घरों में हैं और अच्छे से ही रहिए अपने घरों में ही रहिए, मैं भी अपने ही घर में हूँ, स्वस्थ हूँ और लॉकडाउन के नियोमों का पालन कर रहा हूँ, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आज के इस वीडियो में दोस्तो हम बात करने वाले हैं, सपने में अगर आप किस करते वे देख रहे हैं, तो इसका क्या आर्थ होता है, दोस्तो होता है क्या है, कि हम अपने जीवन काल में कई तरह के सपने देखते रहते हैं, जिसमें से एक ये सपना भी है किस करना या किस करते देखना अब सवाल है कि किसे किस करते वे देखना तो सपने में हम अपने मापापा को हम किस कर रहे हैं ऐसा देख सकते हैं हम हमारे बच्चों को किस कर रहे हैं ऐसा देख सकते हैं या फिर हम अमारे लाइफ पार्टनर यान सपने में किस कर रहे हैं ऐसा भी देख सकते हैं अब अगर आप ये सपने देखते हैं कि कोई आपको किस कर रहा है या आप किसी को किस कर रहे हैं या फिर आप किसी दूसरे को आपस में किस करते देख रहे हैं तो इन सब का क्या आर्थ होता है तो सबसे पहले तो दोस्तों ये बता दूँ कि कभी कभी क्या होता है कि ये जो सपने होते हैं ये हमारे अंदर छिपे इच्छाओं को डिजायर को व्यक्त करते हैं और कभी कभी हम जिस इंसान को पसंद करते हैं फिर वो कोई आम इंसान हो या फिर कोई ऐसा इंसान जिसे हम हकीकत में तो पास पा ही नहीं सकत पर उसके प्रती इतना deep feelings होता है हमारे मन के अंदर कि हम कभी-कभी सपने में उस इंसान को किस करते हुए हम अपने सपने में देखते हैं क्योंकि शायद ये कभी हकीकत ना हो सके ये हमें भी पता है पर सपने के जरिये हम उस से उस imagination को पूरा कर लेते हैं ये एक human psychology है अब चलते हैं कि भई जोतिश शास्त्र में ऐसे सपने अगर आप देखते हैं तो इसका क्या आर्थ होता है तो दोस्तों अगर आप सपने में किसी को किस कर रहे हैं तो ये एक अच्छा सपना माना जाता है शुप सपना है ये सपना बताता है कि आपको आने वले समय में तरक्की मिलेगी उन्नती मिलेगी खुशियां मिलेगी किसी भी रूप में किसी भी तरह से अब अगर आप शादिश होदा है और सपने में अपने पती को या पतनी को पाटनर को किस कर रहे हैं साब देखते हैं तो यह सपना यह बताता है कि आपके अंदर romance और romance की इच्छा है आप romance चाहते हैं life में romance चाहते हैं life में जिस कारण से आप ऐसा सपना देख रहे हैं अगर आप लड़की है और अपने ex boyfriend को आप किस कर रही हैं ऐसा सपना आप देख रही है वो भी कई बार तो ऐसा देखने का मतलब है कि आप आने वाले जीवन में एक नई शुरुवात करने वाली है और साथ ही अगर एक लड़का ऐसा सपना देखे तो भी इसका मतलब है कि आप एक नए रास्ते पे आगे बढ़ेंगे नई मन्जिल की ओर इसके अलावा अगर सपने में अपने पार्टनर को बॉइफरेंड को या गवर्फरेंड को किस करते देखे तो आपके रिष्टे जो आने वाले समय में है वो आपस में मजबूत होंगे ऐसा ये जंकेत करता है अगर आप ऐसे इंसान को सपने में किस कर रहे हैं जिसे आप जानते ही नहीं है जो अजनबी है तो इसका मतलब है कि आप अपने उपर फोकस नहीं करते हैं वास्तविक जीवन में इसके लिए आपको अपने उपर फोकस करना जरूरी है वास्तव जीवन में ताकि आप अप अपने काम पे, अपने life पे focus करें और अपने life को आगे बढ़ाएं, अपने life में प्यार, romance, खुशियां आप वास्तव जीवन में पा सकें। अगर आपको सपने में किस करते हुए आप देख रहे हैं कि आप सपने में कोई आपको किस कर रहा है, ठीक है? आप यहां देख रहे हैं कि कोई आपको किस कर रहा है पर आप उस किस से खुश नहीं है उससे खुश नहीं है उस इनसान से खुश नहीं है तो ऐसा माना जाता है कि अगर आप ऐसा सपना देख रहे हैं जो आपका दुश्मन है या जिसे आप पसंद नहीं करते तो इसका मतलब है कि असल जिन्देगी में वास्तविक जीवन में आप इंडिपेंडेंट होकर आपको आगे बढ़ने की बहुत जरूरत है यदि आप किसी बच्चे को फिर चाहे आपका खुद का बच्चा हो या किसी और का बच्चा हो आप माथे पर किस कर रहे हैं साब देखते हैं हाथों पर किस कर रहे हैं साब देखते हैं या फिर उस बच्चे को आप प्यार कर रहे हैं लाड कर रहे हैं साब देखते हैं तो सम ही यदि आप सपने में देखें किसी और के पती या पत्नी को किस कर रहे हैं एसाब देखते हैं तो इसका मतलब है कि आप कोई नया relationship प Teachers है लाइफ में चाहते हैं असल जीवन महीं लेकिन यह जरूरी नहीं है कि आप जिसे सपने में देख रहे हैं उसी के साथ ये relationship शुरू हो, ये बस इस बात का signal होता है कि आप अपने जीवन में एक नई उर्जा चाहते हैं, नया romance चाहते हैं, जिस वज़ा से आप ये सपना देख रहे हैं, अगर सपने में अपने भाई या बहन को किस करते देखें, तो इसका मतलब ये होता है कि आप में एक सक्सेस बहुत उन्नती तरक्की मिलने वाली है, जौब, बिजनेस में, परसनल लाइफ में, हर तरफ में आपको तरक्की सक्सेस, खुशियां मिलेंगी ही मिलेंगी, इस बात का confirmation है, तो दोस्तों ये तो मैंने आपके साथ शेयर किया, कि अगर आप सपने में किस देखते हैं और किन-किन तरीके से देखते हैं, तो इनसे क्या प्रभाव पढ़ सकता है आपके जीवन में, इसी तरह के रोचक वीडियो के साथ मैं आपको अगले वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए टाटा, खुश रहिए, अच्छे से रहिए